Hi viewers, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे kurkure pasta. Crispy pasta हम आज दो फ्लेवर में बनाएंगे। एक फ्लेवर है चटपटा चाट मसाला फ्लेवर और दूसरा है स्पाइसी फ्लेवर। इतने क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे ये पास्ता, बच्चों को तो बहुत पसंद आने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सबसे पहले हम पास्ता को बॉईल करेंगे, इसलिए हमने एक बर्तन में लिया है डेढ़ लीटर पानी। इस पानी में हम ऐड करेंगे एक टीस्पून नमक और ऐड कर देंगे एक टीस्पून जितना तेल और हाई फ्लेम पर इस पानी को अच्छे से बॉईल कर लेंगे। देखिए, पानी जब अच्छी तरह बॉईल हो जाए उसके बाद ही हम इसमें पास्ता ऐड करेंगे। पास्ता की क्वांटिटी 200 ग्राम है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को हम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पर हम इन पास्ता को सात मिनट के लिए अच्छे से बॉईल कर लेंगे। ये देखिए, सात मिनट तक हाई फ्लेम पर हमने पास्ता को अच्छे से बॉईल कर लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और गैस की फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद पास्ता को गर्म पानी में से फ़ौरन निकाल देंगे। इस तरह से झारा की मदद से आप निकाल लें या तो फिर छन्नी की मदद से इसका पानी निकाल सकते हैं। गर्म पानी में से निकालने के बाद फ़ौरन हम इसमें ऐड कर देंगे ठंडा पानी। तो यहाँ पर हमने दो ग्लास रूम टेम्परेचर का पानी ऐड कर दिया। एक मिनट तक ठंडे पानी में रखने के बाद अब हम छन्नी की मदद से ये सारा पानी निकाल देंगे। पास्ते जो है वो अच्छी तरह ठंडे हो चुके हैं। ये देखिए, एकदम परफेक्ट बॉईल हुए हैं, ये बिल्कुल भी कच्चे नहीं हैं। अब हम इस पर कोटिंग करेंगे। तो कोटिंग के लिए हम इसमें ऐड करेंगे मैदा और कॉर्नफ्लोर। तो यहाँ पर हम ऐड करेंगे तीन टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर और तीन टेबलस्पून मैदा। इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से हमें मैदे और कॉर्नफ्लोर की कोटिंग को पास्ता पर अप्लाई कर लेनी है। देखिए, रूम टेम्परेचर पर अच्छी तरह ठंडा करने के बाद ही हम इस पर कोटिंग अप्लाई करेंगे।
देखिए, पास्ता को क्रिस्पी बनाने के लिए इस कोटिंग को पास्ता पर अच्छी तरह अप्लाई करना बहुत ज़रूरी है। अब हम इनको फ्राई कर लेते हैं। पास्ता को डीप फ्राई करने के लिए हमने तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे कोट किए हुए पास्ता। गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम पास्ता को फ्राई करेंगे। इनकी साइड्स को चेंज कर देंगे और लो फ्लेम पर हम पास्ता को तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये गोल्डन ना हो जाए। इस तरह जब इनका कलर थोड़ा गोल्डन होने लगे तब हम इनको तेल में से निकाल लेंगे और बाकी के जो बचे हुए पास्ता है उनको भी हम इसी तरह लो फ्लेम पर डीप फ्राई करेंगे। तब तक फ्राई करेंगे जब तक इनका कलर गोल्डन ना हो जाए। देखिए, सारे पास्ता को हमने फ्राई कर लिया है। अब मैं आपको तोड़कर बताती हूँ कि कितने कुरकुरे बने हैं ये। अब इन पर मसाला कोट करने के लिए हम इनको दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करेंगे। इस बोल में हमने पास्ते की आधी क्वांटिटी रखी है। सबसे पहले हम स्पाइसी मसाला पास्ता बनाएंगे। तो इसके लिए हमने यहाँ पर ली है हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई टीस्पून जीरा पाउडर, दो चुटकी गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून चाट मसाला और दो चुटकी नमक। देखिए, हमने यहाँ पर गरम मसाला लिया है। आप गरम मसाला की जगह तंदूरी मसाला का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे कसूरी मेथी। तो एक टीस्पून जितनी कसूरी मेथी को हम हाथों की मदद से क्रश करते हुए इसमें ऐड कर देंगे। सारे मसालों को पास्ता के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मसाले इस पर अच्छी तरह कोट हो जाए। तो हमने स्पाइसी कुरकुरे पास्ते बना लिए। फ्राई किए हुए पास्ता की हमने जो आधी क्वांटिटी रखी है उसका इस्तेमाल करके हम बनाएंगे चटपटे kurkure pasta. इसके लिए हमने यहाँ पर लिया है दो चुटकी नमक, एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च पाउडर और हाफ टी स्पून चाट मसाला। इसे पास्ता में ऐड कर देंगे। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये पास्ता पर अच्छे से कोट हो जाए।
तो बनकर तैयार है चटपटा चाट मसाला फ्लेवर crispy pasta. तो खाने के लिए तैयार है स्पाइसी मसाला Crispy Pasta और चटपटा चाट मसाला Crispy Pasta. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चाय के साथ जब कुछ कुरकुरा खाने का मन करे तो आप आसानी से बनने वाले इन कुरकुरे पास्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। गारंटी के साथ कहती हूँ कि बोल में रखे हुए पास्ते ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन आपका मन नहीं भरेगा। और इस रेसिपी को जब आप अपने घर पर ट्राई करें तो अपने एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में हमारे साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India ka YouTube channel पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।